अनमल काइट्स के कुछ डिजाइन सोच रही हूँ तो मेरे काइट मेकिंग एक्सपेडिशन के साथ आप भी जुड़िये अक्टुपस पतंग के लिए हमें चाहिए बैंगनी काइट पेपर, सफेद पेपर, क्रेप पेपर, बांस के स्टिक्स, धागा, टेप, गोन, कैंची, पेंसिल और काला माकर हमने अभी एक पतंग बनाई है उसके दो स्टेप्स वही हैं तो बस दोराती हूँ अक्टुपस का सर बनाने के लिए दो यू शेप्स काटिये और जैसा हमने पहले किया था बैंबू स्टिक्स को इन में पिरो दीजे और अब मैं आपको बताती हूँ कि आँखें और मू कैसे बनेगा हम हरे पेपर पर दो सर्कल्स बनाएंगे एक बार फिर इसे पलट कर दो सर्कल्स बनाएए सफेद पेपर पर दो सर्कल्स बनाएए क्योंकि हम सारी ड्रॉइंग खतम करना चाहते हैं इसलिए मैं एक रेक्टांगिलर मू भी इस ओक्टुपस के लिए बना देती हूँ जगमीद जानते हो ये कौन सा रंग है ये बताओ लाल हाँ बिल्कुल सही और अब हम इन्हें काट लेंगे दो सफेद सखल्स तो अब आँखों को चिपकाने का वक्त है ये एक चिपका दी जगमीद क्या तुम मेरी मदद करोगे आओ इसे यहाँ चिपका दो थोड़ा दबाओ और ये सफेद वाला भी ठीक यहाँ जगमीद इसे भी दबा दो गुड गुड जॉब और आखिर में इसका मुँ यहाँ अब काला मारकर लेंगे और आईबॉल्स बना देंगे ये तयार हो गया ओक्टुपस का सर टेंटिकल्स बनाने के लिए हम ओक्टुपस के सर के लिए बैंगनी रंग का क्रेप पेपर लेते हैं ये सब किसी भी स्टेशनरी की दुकान में मिल जाएगा जगमीद तो बताओ ओक्टुपस के कितने पैर होते हैं? आज बिलकुल सही ये बहुत आसान है सिर्फ सीधी लाइन में स्ट्रिप्स काट लो और इन्हें हम ओक्टुपस के पैर की तरह इस्तिमाल करेंगे और टेंटिकल्स तयार हैं अब हमें इसे सर के साथ जोड़ना है, राइट? इसलिए हम सर को पलट देंगे और डबल साइड़ टेप को ओक्टुपस की लंबाई वाले साइड पर चिपका देंगे ये बहुत आसान है मैं इसके दो स्ट्रिप्स चिपकाऊंगी इसे छील लेते हैं और अब हम इन टेंटिकल्स को इस डबल साइड़ टेप पर चिपकाना शुरू करते हैं जगमीत मेरे साथ गिनना शुरू करो एट, दो, तीन, चार, पाँच, छे, ये, साथ और हमने अपना आखरी टेंटिकल यहां लगाया तो ये क्या बन गया? अच्काइ क्या है अन्हमस्टूल